Hello everyone, this is Prashant Singh and welcome to AEC plus. मैं आशा करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे और आपकी पढ़ाई बेहतर तरीके से चल रही होगी। एग्जाम निकालने के लिए एक जिद जरूरी है। आप यकीन मानिए कि अगर आप जिद्दी नहीं हैं तो आप किसी भी लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाएंगे, क्योंकि कई अवरोध आएंगे, कई बैरियर आएंगे और कई बार ऐसा लगेगा कि हम वहां तक पहुंच ही नहीं सकते। अगर आपने माझी मूवी देखी होगी तो अगर माझी साहब ने ये सोच लिया होता कि मैं इस पहाड़ को तोड़ ही नहीं पाऊंगा तो वो रोड उस पार जा ही नहीं पाती। इसी तरीके से आप भी जिद जरूर रखें, क्योंकि मंजिलें भी जिद्दी हैं, रास्ते भी जिद्दी हैं, देखते हैं कल क्या होगा, हौसले भी तो जिद्दी हैं। इसी विचारधारा के साथ में अपनी पढ़ाई के ओर आप जिद बनाकर रखें और जब तक आपका एग्जाम क्रैक ना हो, जब तक आपका लक्ष्य प्राप्त ना हो, तब तक आप अपने जिद को इसी प्रकार से, अपनी पढ़ाई को इसी प्रकार से बनाकर रखेंगे। आइए देखते हैं कि पिछले क्लास में मैंने आपको जो क्वेश्चन दिया था उसमें आ, आप लोगों ने आंसर दिए हैं, आप लोगों ने बताए हैं और थोड़ा सा उसके बारे में और देख लेते हैं कि यहाँ पर रॉ हिटमैन जो है वो पुस्तक के बारे में क्या चीजें जरूरी हैं। पूछा यह गया था कि who wrote a new book title Raw Hitman, किसने रॉ हिटमैन नामक पुस्तक की रचना की है। तो यहाँ पर जब आप देखते हैं तो यहाँ पर एक नाम लिखा हुआ है हुसैन जैदी, राइट। तो जब आप बुक का कवर पेज देखते हैं तो वहीं से आपको ये पता चल जाएगा कि भाई इसकी रचना जो है वो किसने की है, वो हुसैन जैदी ने की। किसके बारे में है ये जरूरी है। तो यहां पर याद रखिएगा कि जो एजेंट लीमा बोला जा रहा है, ये जो बुक लिखी गई है वो किसके बारे में लिखी गई है। तो यहां पर देखिए बुक का नाम अगर हम बात करें तो बोल रहा है Raw Hitman the real story of agent Lima. अब बात ये आती है कि ये एजेंट लीमा कौन है। एजेंट लीमा की अगर मैं बात करूं तो एक लकी बिस्ट नाम के व्यक्ति हैं, रॉ एजेंट हैं, जिनके जीवनी पर या लकी बिस्ट नाम के जो रॉ एजेंट हैं उनके ऊपर ये पुस्तक लिखी गई है और उनको एजेंट लीमा के नाम से जाना जाता था। अब मैं आपको थोड़ा सा लकी बिस्ट के बारे में बता देता हूं या मैं आपको थोड़ा सा एजेंट लीमा के बारे में बता देता हूं तो आपको चीजें और क्लियर हो जाएंगी। ये इनका नाम रॉ एजेंट नाम है, लकी बिस्ट नाम है इनका, लकी बिस्ट उर्फ लक्ष्मण बिस्ट, राइट। और लक्ष्मण बिस्ट के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो इनको 2009 में नरेंद्र मोदी जी के द्वारा सर्वोच्च एनएसजी कमांडो अवार्ड जो है वो प्रदान किया गया। लक्ष्मण बिष्ट के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो ये चीज आपको पता चल गई कि किस नाम से जाने जाते हैं, एजेंट लीमा के नाम से। ओरिजिनल नाम इनका लकी बिष्ट है या लक्ष्मण बिष्ट है, इसके नाम से आप इनको पहचानते होंगे, ठीक है। दूसरा बताऊं आपको तो 2009 में अगर हम देखें तो नरेंद्र मोदी जी ने इनको सर्वोच्च एनएसजी कमांडो अवार्ड दिया है। और इनको कहां पर, इनके काम को कहां पर हम देख सकते हैं अगर हम पास्ट पर जाएं तो दो चीजों पे जरूर इनको याद रखिएगा कि जब बराक ओबामा इंडिया आए तो बराक ओबामा की सिक्योरिटी से लेकर और नरेंद्र मोदी जी जब गुजरात के सीएम थे तब उनकी सिक्योरिटी की मुख्य जिम्मेदारी जो है वो किसके ऊपर थी, वो लक्ष्मण बिष्ट के ऊपर थी। बात समझ में आ रही है? तो याद रखिएगा ये कोई ऐसा नहीं कि हाँ एक बुक लिख दी तो यहां पर अगर आप इनके काम को देखेंगे तो वो आपको समझ में आएगा कि भाई सीएम के जो मेन सिक्योरिटी एडवाइजर है वो और एक दुनिया का सबसे ताकतवर देश का जो आ, सर्वोच्च नागरिक जो है, अगर आप बात करेंगे वहां पर जो उसका प्रेसिडेंट आता है तो उसकी भी सिक्योरिटी का भारत में जिम्मेदारी जो है वो किसको दी जाती है, इसी एजेंट लीमा को ही दी जाती है। बात समझ में आ रही है? तो इसका राइट आंसर जो है वो क्या है, वो है एस हुसैन जैदी। और एस हुसैन जैदी ने एक बुक लिखी है raw hitman the real story of agent Lima. बात समझ में आ रही है? आइए देखें आज का जो क्वेश्चन है वो कहां से शुरू होता है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की अगर हम बात करें, where is the Chikhal Kalo Utsav celebrated. अगर हम देखें तो चीखल कालो उत्सव कहां मनाया जाता है, तो चीखल कालो उत्सव मनाया जाता है गोवा में, राइट। और चीखल कालो उत्सव का मतलब क्या होता है, तो पहले तो आप ये समझिए कि चीखल का मतलब क्या होता है। चीखल का मतलब होता है मड, राइट, या मिट्टी। तो यहां पर आप ऐसा समझ लीजिए कि एक मिट्टी का उत्सव है या एक मिट्टी में उत्सव है या कीचड़ में उत्सव है, ठीक है। और एक ऐसा उत्सव जो धार्मिक भी है, एक ऐसा उत्सव उत्सव जिसकी सामाजिक मान्यताएं भी हैं और उन मान्यताओं को मानने वाले जो भी लोग हैं, मुख्यतः अगर मैं बात करूं तो उन मान्यताओं को मानने वाले उत्तरी गोवा के मार्शल के जो लोग हैं वो लोग तीन दिवसीय यहां पर अगर आप देखेंगे तो चीखल कालो या कीचड़ का महोत्सव उत्सव मनाने का शुभारंभ उन्होंने किया है। कौन इससे संबंधित है, तो जो कृषक वर्ग है, कृषक वर्ग जो है वो इससे संबंधित है। और वो कीचड़ में अगर आप यहाँ देखेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि लोग जो है वो मड में, वो कीचड़ में खूब खेल रहे हैं, आसपास एक दूसरे के ऊपर कीचड़ भी उछाल रहे हैं। और किस मंदिर में, तो याद रखिएगा कि देवकी कृष्ण कहाँ मनाया जाता है ये, तो देवकी कृष्ण मंदिर के प्रांगण में।
राइट। तो याद रखिएगा कि देवकी कृष्ण मंदिर के प्रांगण में क्या मनाया जाता है, यही चिखल कालो उत्सव मनाया जाता है, जिसका एक मीनिंग होता है कीचड़ का महोत्सव, राइट। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए, where will Google ban local news regarding media law. Media law को लेकर गूगल कहाँ स्थानीय समाचारों पर रोक लगाएगा, मतलब आगे आने वाले समय में, आ, समय में अगर आप देखेंगे तो आगे आने वाले समय में इस देश में जो मीडिया है वो मीडिया सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपना कंटेंट जारी नहीं कर सकती। अगर वो जारी करती है तो उसको फिर उसके लिए पे करना पड़ेगा, राइट। तो यहाँ पर देखिए किसमें है, तो ये नाम याद रखिएगा कि कनाडा में इस प्रकार का रूल जो है वो लागू हो रहा है। और 2021 की अगर मैं बात करता हूं तो आप देखेंगे कि ऑस्ट्रेलिया में इस प्रकार का रूल 2021 में पहले ही लागू हो चुका है और कनाडा में ये रूल जो है वो अभी लागू हुआ है। गूगल ने ये चीज़ बता दी है और उसने बोला है कि अगले छह महीने में हम इस प्रकार के सभी रूल को लागू कर देंगे। और जो भी मीडिया ग्रुप है वहां पर, जो भी अगर हम देखें मीडिया हाउस हैं, उनके द्वारा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अगर कंटेंट पोस्ट किए जाएंगे तो वो वहां से गूगल के द्वारा अभी ये ट्वीट किया गया है कि हम उसको वहां से डिलीट कर देंगे। अदरवाइज अगर आपको फ्यूचर में इस प्रकार की चीजें करनी है तो आपको उसके लिए पे करना पड़ेगा। तो याद रखिएगा अभी कौन सी कंट्री में इस प्रकार का कानून पास हुआ है, तो वो है कनाडा में, और गूगल ने इस चीज का ऐलान वहां पर किया है। नेक्स्ट अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर थ्री, तो बोल रहा है कि who has top the FIFA men's national football team ranking. अगर हम ये देखें कि फीफा पुरुष राष्ट्रीय फुटबॉल टीम रैंकिंग में कौन शीर्ष पर है, तो वर्तमान में जो शीर्ष पर है वो अर्जेंटीना है। अर्जेंटीना के साथ में कुछ और चीजें देखिए, जैसे यहां पर देखिए आपकी फीफा पुरुष राष्ट्रीय फुटबॉल में रैंकिंग में अर्जेंटीना शीर्ष पर है। अर्जेंटीना पांच बार फीफा विश्व कप फाइनल में पहुंच चुका है और अर्जेंटीना तीन बार विश्व कप फाइनल भी जीता है। कब कब जीता है, तो 1978, 1986 और 2023 में। इसके बाद अगर मैं बात करता हूं तो मैं अगर यहां पर बोलूं कि इंडिया की रैंकिंग क्या है, तो इंडिया की जो रैंकिंग है वर्तमान में फीफा पुरुष टीम की, तो वो कितनी है, वो हंड्रेड पोजीशन पर है। बात समझ में आ रही है? तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो उसकी रैंकिंग कितनी है, तो वो है हंड्रेड पोजीशन पर। और इंडिया फुटबॉल टीम की अगर हम बात करें तो अभी हाल ही में इंडिया ने क्या जीता है, साफा चैंपियनशिप जीती है। और ये साफा का मतलब क्या है, तो साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन। यहां पर अगर आप देखेंगे तो साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन, ठीक है, ये कहाँ हुआ फाइनल मैच इसका? तो इसका मैच हुआ है बेंगलुरु में। और इंडिया ने किसको हराया है? तो इंडिया ने हराया है कुवैत को। तो कुवैत को हराकर अभी वर्तमान में अगर आप देखेंगे हाल ही में, तो साउथ एशियन फुटबॉल एसोसिएशन जो है वो भारत जीत चुका है। बात समझ में आ रही है? चलिए यहाँ पर एक क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, वर्तमान में इंडिया फुटबॉल पुरुष जो टीम है हमारी, उसके कैप्टन या उसके कप्तान जो हैं वो कौन है? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि where has India's first police drone unit been started. Bharat की पहली पुलिस ड्रोन यूनिट कहां शुरू की गई है? देखिए अपने आप में ये एक बेहतर पहल है। अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो भारत की जो पहली ड्रोन पुलिस यूनिट है ना, उसकी शुरुआत चेन्नई में की गई है। लेकिन इस तरह की चीजें जो हैं, जब हम टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हैं, जब हम एआई का यूज कर रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज कर रहे हैं, रोबोटिक्स का यूज कर रहे हैं, तो क्यों ना हम इस प्रकार की चीजों में भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और रोबोटिक्स को बढ़ चढ़कर प्रयोग जो है वो करें। यहाँ पर जब हम देखते हैं तो तमिलनाडु पुलिस ने क्या किया है अभी, तमिलनाडु पुलिस की अगर मैं बात करूं तो तमिलनाडु पुलिस ने शुरुआत की है किसकी, पहली, भारत की पहली ड्रोन पुलिस यूनिट की। और इस ड्रोन पुलिस यूनिट में अगर आप देखेंगे तो नौ पॉइंट आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पर, नौ, अगर आप देखेंगे तो नौ ड्रोन यहाँ पर देखने को मिलेंगे। और किस किस कैटेगरी के हैं, तो सबसे पहले जो है वो क्विक रिस्पॉन्स सर्विलेंस ड्रोन जो है वो छह हैं, heavy lift multi rotor drone जो है वो एक होगा, और long range survey wing place, place जो है वो दो होगा, वहां पर दो ड्रोन से सर्वेलेंस जो है वो किया जाएगा। अब देखिए यहाँ पर इसका प्रयोग किस प्रकार से किया जा सकता है उसके बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए <clears throat> कि कहीं पर एक सभा होती है, कहीं पर एक समिट होती है, कहीं भीड़ भाड़ वाले इलाके पे, अब वहां पर पुलिसिंग करनी है, वहां पर हमको देखना है कि किसी भी प्रकार से कोई आपराधिक प्रवृत्ति का व्यक्ति या आपराधिक क्रियाकलाप जो है वो वहां पर ना हो। अब हर जगह अगर आप मैनुअली देखेंगे तो हो सकता है कि आपकी आंखों से इस प्रकार की चीजें जो हैं वो बच के निकल जाएं। इसलिए क्या किया गया, जैसे मान लीजिए आजकल शादी रिकॉर्डिंग वगैरह में आप देखिए, शादी में, फेस्टिवल में, अलग-अलग फेस्टिवल में आप देखिए तो ड्रोन से हम क्या कर रहे हैं, रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। उसी तरीके से जब हम पुलिसिंग की बात करते हैं तो क्यों नहीं हम पुलिसिंग के फॉर्म में भी या पुलिस के जो भी सर्विसेज हैं या पुलिस का जो सर्विलेंस है उसके लिए भी क्यों नहीं हम ड्रोन का यूज करते हैं। तो यहाँ पर तमिलनाडु पुलिस की एक बेहतर पहल है और भीड़ भाड़ वाले इलाकों में जहां पर सम्मेलन है, भीड़ है, उन जगहों पर सर्विलेंस करने के लिए ये चीज बहुत कारगर सिद्ध होगी। कितनी डिस्टेंस क्या हो सकता है, तो इसे ग्राउंड स्टेशन से पांच से दस किलोमीटर की दूरी तक प्रयोग किया जा सकता है। तो एक बेहतर है, डिस्टेंस भी अच्छी है, आराम से एक बड़े एरिया को कवर कर सकते हैं, सर्विलेंस में रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव की अगर बात करते हैं तो at which place did the trial of water taxi started in the river Ganga.
किस स्थान पर गंगा नदी में वाटर टैक्सी का ट्रायल जो है वो शुरू हुआ है। अब देखिए वाटर टैक्सी की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आप देखिए, पहली चीज तो ये कि गंगा नदी का, तो यहाँ आप याद रखिए कि इसका राइट आंसर तो वाराणसी, ठीक है, वाराणसी में ही क्या किया गया है, अभी वाटर टैक्सी जो है उसकी शुरुआत की गई है। अब इस वाटर टैक्सी के बारे में अगर मैं बताऊं तो ये हाइड्रोजन बेस्ड वाटर टैक्सी, ठीक है, हाइड्रोजन वाटर टैक्सी के नाम से ये जानी जाती है। अब क्योंकि ये hydrogen based water, hydrogen water taxi है, इसलिए यहाँ पर जो पॉल्यूशन होगा, जो प्रदूषण की कंडीशन होगी वो क्या हो जाएगी, कम रहेगी। तो वहां पर हम क्या करें, गंगा में ट्रांसपोर्टेशन बढ़ रहा है। गंगा में अगर आप देखिए तो एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। गंगा में अगर आप देखिए तो जो पर्यटक हैं उनके लिए भी इसका यूज किया जा सकता है। अगर आप देखिए तो वाराणसी में अगर आप देखते हैं तो नदी के किनारे ही लोगों को जो शव होते हैं, जो डेड बॉडी होती हैं, उनको भी जलाया जाता है। तो एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाने के लिए भी इसका यूज किया जा सकता है। और तीसरा अगर हम देखें तो इसका प्रयोग जो है वो किया जाएगा एम्बुलेंस के फॉर्म में, राइट। तो बेहतर तरीका है, अभी ट्रायल में है और कहां से आई है तो याद रखिएगा कि गुजरात से 10 वाटर टैक्सी भेजी गई हैं। कहां पर? बनारस में या वाराणसी में। बात समझ में आ रही है? हाइड्रोजन वाटर टैक्सी है, पॉल्यूशन कम करेगी, गुजरात से आई है वाटर टैक्सी, कहाँ आई है? वाराणसी में। ट्रायल के फॉर्म में अभी चीजें चल रही हैं। किस किस चीज के लिए इसका प्रयोग किया जाएगा तो याद रखिए कि इसका यूज जो है वो पैसेंजर के लिए, सबसे पहले पैसेंजर के लिए, सेकंड देखें तो डेड बॉडी के लिए, और थर्ड अगर हम बात करें तो एम्बुलेंस के तौर पर इसका यूज जो है वो किया जा सकता है। बात समझ में आ रही है? नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर देखिए, which has got the number one private university status, किसे नंबर वन प्राइवेट यूनिवर्सिटी का दर्जा मिला है? तो वर्तमान में अगर आप देखें हाल ही में तो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी जो है उसने ये परचम लहराया है और चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी को प्राइवेट यूनिवर्सिटी में नंबर वन यूनिवर्सिटी का स्टेटस जो है वो मिल गया है। और किसमें मिला है? क्यूएस रैंकिंग 2024 में इस यूनिवर्सिटी को पहली रैंकिंग मिली है। इसमें आप सिर्फ ये याद रखिए, इसमें बहुत ज्यादा आपको देखने की जरूरत नहीं है कि कहाँ है, क्या है, किस प्रकार की चीजें, क्या होता है, कोई कुछ नहीं। यहां सिर्फ एक चीज याद रखिए कि कौन सी रैंकिंग है, तो क्यूएस रैंकिंग 2024, कौन है फर्स्ट पोजीशन पर? चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी। बात समझ में आ रही है? चलिए नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो बोल रहे हैं where is the five hundred eighty eighth coronation day of Gajapati Kapilendra Dev celebrated. कहाँ गजपति कपिलेंद्र देव का पांच सौ अट्ठाईसवां राज्याभिषेक दिवस मनाया गया है?
भारत की विडंबना या भारत के शिक्षा व्यवस्था की विडंबना जो है वो ये है <clears throat> कि भारत के जो वास्तविक राजा हैं, भारत के जो अगर हम देखें अलग अलग क्षेत्रों के जो भारत से जुड़े हुए लोग हैं, भारत से जुड़े हुए जो क्रांतिकारी हैं, उनके बारे में हमारे एजुकेशन सिस्टम में चीज़ें जो हैं वो बहुत कम है। लेकिन हम पढ़ते किसके बारे में? हम पढ़ते हैं क्लाइव के बारे में। ज़्यादातर फोकस हमारा क्लाइव पर रहता है। हम पढ़ते किसके बारे में? हम डलहौजी के बारे में ज़्यादातर चीज़ों को पढ़ते हैं। हम अकबर के बारे में, अकबर की वीर गाथाएँ, अकबर के आर्किटेक्चर और उनके चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं। शिवाजी के बारे में हम जनरली कम देखते हैं। महाराणा प्रताप जैसे योद्धा, पृथ्वीराज चौहान जैसे योद्धा और गजपति कपिलेंद्र देव जैसे जो राजा हैं, उनके बारे में हमारे एजुकेशन सिस्टम में बहुत ही कम चीजें जो हैं वो देखने को मिलते हैं। ये वास्तविकता में भारत के शिक्षा व्यवस्था के ऊपर एक कलंक। तो आपको कुछ सुधार की जरूरत है। अगर सरकार की हम बात करें तो उसको जरूरत है कि अपने शिक्षा व्यवस्था में सुधार करे। हमारे जो युवा पीढ़ी, हमारे जो आगामी पीढ़ी है या जो नेक्स्ट जनरेशन है, उसको हमारे देश के इतिहास के बारे में, हमारे देश के जो राजा हैं, हमारे देश के जो क्रांतिकारी हैं, हमारे देश की स्वतंत्रता के पीछे या मुगलों के विरुद्ध लड़ाई लड़ने वाले या ब्रिटिशर्स के विरुद्ध लड़ाई लड़ने वालों के जो भी योद्धा हैं, उनके बारे में पढ़ाया जाना चाहिए, जिससे उसको अपने देश के बारे में भी ज्ञान की प्राप्ति और अपने देश पर वो बेहतर तरीके से और ज्यादा गर्व महसूस कर सके। तो ये एक विडंबना। यहाँ आप देखिए क्वेश्चन पर वापस आते हैं और देखते हैं कि कहाँ गजपति कपिलेंद्र देव का पाँच सौ अट्ठाईसवां राज्याभिषेक दिवस मनाया गया है। वो मनाया गया है उड़ीसा में, राइट। <clears throat> भुवनेश्वर में ये राज्याभिषेक जो है वो दिवस मनाया गया है और महान सूर्यवंशी राजा गजपति कपिलेंद्र देव का पाँच सौ राज्याभिषेक मनाया गया। ऐतिहासिक जानकारी के अनुसार उनका राज्याभिषेक 29 जून 1435 को हुआ था और इसी जानकारी के आधार पर वर्तमान वर्ष में 29 जून को ही हमने क्या किया है, राज्याभिषेक दिवस मनाया है। बात समझ में आ रही है? मैं बार बार यही बोलूंगा और सरकार से लगातार अपील भी हमारी इसी प्रकार की रहती है कि जो इस प्रकार के हमारे देश के शासक हैं, हमारे देश के राजा हैं और जिन्होंने अहम योगदान अपना देश को एक बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया है अपने कामों से, अपने अलग-अलग तरीके से, तो सरकार उन पर ध्यान दे। और उड़ीसा सरकार जो है वो प्रयास कर रही है। उड़ीसा सरकार ने ये बोला है कि राजा गजपति जैसे और भी जितने महान शासक हैं, महान राजा हैं, हम उसको अगर देखेंगे तो हम उसको अपने राज्य के जो शिक्षा व्यवस्था है, अपने राज्य की जो किताबें हैं, उन किताबों में जो राज्य से संबंधित शासक हैं उनके बारे में हम डालेंगे और उनके बारे में हम बच्चों को पढ़ाएंगे। तो ये चीज़ जो है वो कंट्री के लेवल पर होनी चाहिए, ये चीज़ जो है वो हर राज्य में होनी चाहिए, ये चीज़ एनसीईआरटीज की बुक में भी होनी चाहिए। और बदलाव मुगल की जगह आप मराठास को ज़्यादा पढ़िए, राजपूतों को ज़्यादा पढ़िए, इस तरीके के जो शासक हैं उनको आप ज़्यादा पढ़िए। बात समझ में आ रही है? चलिए क्वेश्चन नंबर एट की अगर हम बात करें तो बोल रहा है कि seven handicraft product of which state have got a geographical indication tag या जीआई टैग। किस राज्य के सात हस्तशिल्प उत्पादों को जीआई टैग जो है वो प्रदान किया गया है? तो याद रखिए कि हाल ही में जो सात उत्पाद हैं, हस्तशिल्प उत्पाद हैं, उनको जीआई टैग मिला है और वो किस राज्य से संबंधित है? तो वो संबंधित हैं उत्तर प्रदेश से। पहले आप ये देख लीजिए कि उत्तर प्रदेश के कौन से सात उत्पाद हैं, कौन से सात हस्तशिल्प हैं जिनको जीआई टैग मिला है। तो पहला है अमरोहा ढोलक, कालपी हस्तनिर्मित कागज, बागपत होम फर्निशिंग, बाराबंकी हथकरघा उत्पाद, महोबा गौरा पत्थर हस्तशिल्प, मैनपुरी तरकासी, संभल हॉर्न क्राफ्ट। ये इतनी चीजों को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर one two three four five six seven ये सात चीजें हैं जिस पर वर्तमान में हाल ही में उत्तर प्रदेश राज्य को क्या दिया गया है, जीआई टैग दिया गया है। अब बात आती है कि सर ये आखिर जीआई टैग है क्या। देखिए एक चीज होती है, <clears throat> एक कानून जिसको हम बोलते हैं ट्रिप्स लॉ। ट्रिप्स लॉ का मतलब होता है trade related intellectual property law, right. तो जिसको हम बोलते हैं ट्रिप्स लॉ, जिसको trade related intellectual property law law के नाम से जाना जाता है। और इस ट्रिप्स लॉ के अंतर्गत इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो भी है, प्रज्ञात्मक संपत्ति जो भी है, जो मानव मस्तिष्क की उपज होती है, उनको एक अधिकार दिया जाता है ताकि कोई दूसरा व्यक्ति, कोई दूसरी संस्था उससे बिना पूछे, उसके बिना मर्जी के उसका same to same as it is copy ना कर ले। इसके लिए जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी होती है उस पर डब्ल्यूटीओ के अंतर्गत ट्रिप्स लॉ बनाया गया है और वो ट्रिप्स लॉ के अंतर्गत जो एक टूल है वो कहलाता है जीआई टैग। इससे मिलता जुलता एक होता है पेटेंट। पेटेंट आप लोगों ने सुन रखा है, जनरली न्यू प्रोडक्शन पर ये चीजें दी जाती हैं, नया कोई भी गुड्स है उस पर ये दिया जाता है। लेकिन जो जीआई टैग होता है वो पेटेंट के जैसे ही गुड्स पर ही देते हैं, वस्तुओं पर ही देते हैं, कुछ फेमस चीजों पर देते हैं। लेकिन अंतर ये होता है कि जरूरी नहीं कि ये नई हो, पेटेंट न्यू इन्वेंशन पर दिया जाएगा। यहां पर देखेंगे तो ये फेमस चीजों पर दिया जाएगा। और कैसी फेमस चीज है, तो किसी भी ज्योग्राफिकल एरिया के लोकल लेबर के कारण अगर कोई चीज फेमस हो रही है या किसी भी ज्योग्राफिकल एरिया के इन्वायरमेंट के कारण अगर कोई चीज फेमस हो रही है, तो हम जब ये बोल दें कि यार ये चीज सबसे अच्छी यहीं मिलती है, तो वहां पर हम ये मान लेते हैं कि यार इस जगह पर इस वस्तु के लिए ये जगह जो है वो फेमस है और उसको हम एक अधिकार प्रदान कर देते हैं जिसको हम बोलते हैं जीआई टैग। बात समझ में आ रही है? उसी को हम ज्योग्राफिकल इंडिकेशन बोलते हैं। चलिए यहाँ पर एक चीज को लेकर विवाद था, दो राज्यों के बीच में एक प्रकार से जीआई टैग प्राप्त करने की होड़ जो है वो मची हुई थी। तो आप मुझे बताइएगा मैसेज करके कि जो रसगुल्ला है उस रसगुल्ले पर किसको जीआई टैग जो है वो मिला है, किस राज्य को जीआई टैग मिला है, ठीक है, तो ये आप मुझे बताएंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन की अगर हम बात करें तो बोल रहा है कि where Itwari railway station will be renamed after Subhash Chandra Bose. कहां इतवारी रेलवे स्टेशन का नाम सुभाष चंद्र बोस के नाम पर रखा गया है? तो सुभाष चंद्र बोस के नाम इतवारी कहाँ है? तो इतवारी की अगर हम बात करें तो ये तो महाराष्ट्र में है, नागपुर से लगभग अगर आप देखेंगे तो नागपुर स्टेशन से लगभग पांच किलोमीटर की दूरी पर इतवारी स्टेशन जो है वो देखने को मिलता है। अब यहां पर देखिए किस प्रकार की चीज है। महाराष्ट्र सरकार ने नागपुर जिले के इतवारी स्टेशन का नाम बदलकर नेताजी सुभाष चंद्र बोस इतवारी किया है। नाम परिवर्तन के लिए जो अनापत्ति प्रमाण पत्र लगता है वो तेईस तेईस मई को गृह मंत्रालय से प्राप्त हो गया। इतनी चीजें आपको पता है, आपको समझ में आ गया सर इतवारी का नाम जो है वो बदला गया, सुभाष चंद्र बोस किया गया है, और इतवारी कहाँ पर है? वो महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र में कहाँ? तो नागपुर के जिले, नागपुर जिले में। बात समझ में आ रही। अब क्वेश्चन ये उठता है कि सर नाम इतवारी का सुभाष चंद्र बोस जो है वो किया क्यों गया है? बात समझ में आ रही है? अगर यहां देखें तो क्वेश्चन ये उठता है कि सर ये नाम परिवर्तन हुआ क्यों, ये सुभाष चंद्र बोस के नाम पर ही क्यों रखा गया? तो इसका रीजन सुनिए। ऐसा माना जाता है कि इसी इतवारी स्टेशन पर, ठीक है, ऐसा माना जाता है कि इसी इतवारी स्टेशन पर सुभाष चंद्र बोस को आखिरी बार देखा गया था। बात समझ में आ रही है? लोगों ने सुभाष चंद्र बोस को इसी इतवारी स्टेशन पर आखिरी बार देखा था और इसी स्टेशन से अंग्रेजों से अगर हम बात करें तो इसी स्टेशन से वो जो है वो कोलकाता गए थे। तो यहां पर ऐसा माना जाता है चूंकि इतवारी स्टेशन ही वो लास्ट स्टेशन था जहां पर सुभाष चंद्र बोस को लोगों ने आखिरी बार देखा, इसलिए फिर हम क्या बोल दिए, सरकार ने क्या किया, इस इतवारी स्टेशन का नाम जो है वो उन्हीं सुभाष चंद्र बोस के नाम पर रख दिया है। बात समझ में आ रही? चलिए आगे बात करते हैं और देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर टेन जो है वो क्या पूछ रहा है। Who has taken over as the deputy director general of NCC? NCC के उप महानिदेशक का पदभार जो है वो किसने संभाला है? तो सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि ये एनसीसी है क्या। तो एनसीसी की अगर बात करें तो एनसीसी को हम नेशनल कैडेट कॉर्प्स के नाम से जानते हैं। एनसीसी का जो हेडक्वार्टर है वो कहां पर है? तो ये न्यू दिल्ली में है।
बात समझ में आ रही है? एनसीसी का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? वो न्यू दिल्ली में है। अब क्वेश्चन पूछ रहा है कि किसने एनसी, किसे एनसीसी के उप महानिदेशक का पदभार जो है वो आ, किसने संभाला है? तो वो संभाला है वर्तमान में वी एम रेड्डी ने, ठीक है। तो आप इसमें याद रखिएगा कि वी एम रेड्डी जो हैं वो वर्तमान में क्या हुए हैं, एनसीसी के डिप्यूटी डायरेक्टर जनरल बने हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि सर डिप्यूटी डायरेक्टर जनरल तो समझ में आ गए, ये डिप्यूटी जो है वो तो समझ में आ गए कि इनका नाम है वी एम रेड्डी, लेकिन अगर सर हम ये पूछ ये देखें कि डायरेक्टर जनरल वर्तमान में कौन है, तो डायरेक्टर जनरल का नाम है गुरबीर सिंह, ठीक है, और ये चौंतीसवें। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इसके डायरेक्टर जनरल जो है वो कौन है, गुरबीर सिंह है। इसके डिप्यूटी डायरेक्टर जनरल जो है वो वर्तमान में वीएम रेड्डी हैं। और एनसीसी जो है उसको नेशनल कैडेट कॉर्प्स के नाम से जाना जाता है। उसका हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पर है, न्यू दिल्ली में है। और एनसीसी जो सर्टिफिकेट प्रोवाइड करती है वो ए बी सी तीन लेवल के सर्टिफिकेट प्रोवाइड करती है, जिसमें से सबसे बड़ा सर्टिफिकेट जो है वो यहाँ पर सी लेवल सर्टिफिकेट होता है। और सी कैटेगरी में भी तीन लेवल होते हैं, ए बी सी। तो अब हम यहाँ पर बोलते हैं कि सबसे बड़ा एनसीसी सर्टिफिकेट जो है वो सी अल्फा ए होता है। बात समझ में आ रही है? तो सी लेवल में जो सबसे पहला है वो, और इन तीनों में तो सी सबसे बड़ा माना ही जाता है, तो सी अल्फा ए जो है वो एनसीसी का सबसे बड़ा सर्टिफिकेशन जो है वो माना जाता है। तो आपको ये क्लियर हो गया कि हु हैज टेकन। यहाँ पर अगर आप देखेंगे as a deputy director general of NCC वो है वीएम रेड्डी, और जो डायरेक्टर जनरल ऑफ एनसीसी है वो है गुरबीर सिंह, राइट। तो इतनी चीजें क्लियर हो गई। आपके लिए जो क्वेश्चन है जो आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, आप इसको पढ़ेंगे, ढूंढेंगे और फिर हम उस पर चर्चा करेंगे। तो वो क्वेश्चन है, which will become the first country in the world to ban this plastic bags. पतले प्लास्टिक बैग पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश जो है वो कौन सा बन गया है? चार ऑप्शन है आपके सामने, न्यूजीलैंड, सिंगापुर, इराक और इजराइल, ठीक है। तो इसको आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। चलिए फिर आज के लिए इतना काफी है। पढ़ाई करते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.